नमस्ते आपका स्वागत है हमारे चैनल ग्रेमेटर्स बॉट में और हमारी आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप अपना खुद का मैं आपने इस से पिछली वीडियो में आपको बताया था कि आप अपनी इस वीडियो में आप लिए को बताने जा रहा हूं कि आप वो खुद का अपना बॉट कैसे बना सकते हैं कोईय तो सबसे पहले आपको जाना है हमारी वीडियो के description box में अगर आपने हमारी पिछली वीडियो को आप तक नहीं देखा है तो आप उसे देख सकते हैं जिसका नाम है What is MDist Search Bot and Link Search Bot How to use MDist Search Bot and Link Search Bot दोनों एक ही हैं और आप इस वीडियो को जाकर YouTube के उपर देख सकते हैं इसके बाद मैं आपको बता देता हूँ कि मैं इस वीडियो में क्या करने वाला हूँ मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप उस वाट को किस तरह से अपने लिए बना सकते हैं मैं इस वीडियो में फिर से आपको एक बार दिखा देता हूँ मैंने पहले से एक mdisk search bot बना के रखा हुआ है जो मैंने deploy किया हुआ है coave के उपर जो यहाँ पर currently working है वो भी healthy condition में एक बार मैं अपने browser पर जाता हूँ और आपको दिखाता हूँ coave के उपर जाकर आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह coave है और यहाँ पर मैंने link search bot mdisk search bot को deploy किया हुआ है और आप यहाँ पर deployment दे सकते हैं जो की healthy है और मैंने इसे कल रात को deploy किया था देखो इसे 14 गंटे हो चुके हैं बाट को deploy हुए और यह 14 गंटे से बिना किसी error के run हो रहा है अब मैं हाँ पर क्या दे कर देता हूँ यह है हमारी repository जो अभी फिलाल के लिए private है और इस वीडियो को launch करने के बाद मैं इस repository को public कर दूँगा और इसका link आपको वीडियो के description box में मिल जा रहा है सबसे पहले मैं इसे हमारे desktop साइट से हटा देता हूँ तो यह हमारी repository है जिससे हमने अपने bot को deploy किया है और इस repository के लिए मैं सबसे पहले special thanks कहना चाहूँगा team telleroid को दूसरा royal krishna को और तीसरा हमारे TGNVS person को इन्होंने इस repository को बनाने में help करिये और मैं आप आपको बता देता हूँ कि आपको इसे कैसे deploy करना है खुद के लिए सबसे पहले कोईब के उपर से मेरी जो पहले की deployment है मैं इसे delete कर देता हूँ मैं नीचे scroll down करूँगा scroll down उपर नहीं यहाँ पर आपको danger zone में जाना है danger zone में जाने कबाद आप यहाँ पर अपनी repository को delete कर सकते हैं और मैं यहाँ पर delete कर दूँगा service को आप चाहें तो यहाँ पर pause भी कर सकते हैं अपनी service को कुछ time के लिए और बाद में दुबारा भी run कर सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पर delete कर देता हूँ deleting है और हमारी यहाँ पर delete हो जाएगी delete होने बाद हमारा जो bot है वो work करना बंद कर देगा मैं एक बार फिर से अपने bot के पास जाता हूँ इसको यहाँ पर start command देता हूँ और यह अब यहाँ पर work नहीं कर रहा है ठीक है हमारा bot यहाँ पर respond नहीं कर रहा है हमारा क्योंकि जो bot है यहाँ पर deploy हो जुका मैं page को refresh करूँगा तो आप यहाँ पर देखेंगे यह delete हो चुका है तो यहाँ पर जो हमारी service है अब यहाँ पर लिखाएगा deleted ठीक है अब मैं इस service को दोबारा deploy करूँगा किस तरह से सबसे पहले हमारी रिपोजट्री को यहाँ पर public कर लेता हूँ वैज हमारी रिपोजट्री अब आपको क्या करना है यहाँ पर कोडस पे आना है इस रिपोजट्री को open करना Хै इसके बाद को इहाँ पर मिलेगा सबसे पहले deploy to coave का button आपको इस button को open करना है अपने दूसरे browser के अंदर मैं इस page को यहाँ पर cut कर देता हूँ यह हमारा नया page है इस पे यहाँ पर आपकी पास पहले से coave पर account होना चाहिए अगर आपको देखो coave पर आपका account created नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं हमारे YouTube चैनल पर मैं आपको वीडियो के description में एक वीडियो का link दे दूँगा जिसमें मैंने आपको बताया हुआ है कि आप coave के ऊपर कैसे account create कर सकते हैं मैं आपको यह वीडियो दिखा देता हूँ और एक और बात जिन यूजर का coave पर अकाउंट create नहीं हो रहा है वह आउटलुक मेल का यूज करें और उसके ऊपर sign up करें आउटलुक मेल से sign up करें तो उनका account जो है वह जल्दी create हो जाएगा इसके बाद हम जब मैंने deploy का बटन दबा चुका हूँ और हमारा जो page है यहाँ पर successfully open हो चुका है मैं already अपनी coave account के अंदर logged in हूँ मैं इसे github से deploy करूँगा और यहाँ पर आप repository दे सकते हैं repository का नाम है link search bot आपको यहाँ पर सबसे पहले branch select करनी होगी तो मैं एक बार इसे दुबारा अपनी repository को जो कि हमारी है link search bot और branch में आपको यहाँ पर main use करना है याद रखना इस वाली के अंदर आपको main branch use करनी है ठीक से देख लो main branch वैसे इस repository के अंदर main branch ही है इसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रही होगी application configuration आपको इसके अंदर run command को override करना है और आपको आना है repository के codes में और आपको view codes पर click करना है इसके बाद आपको यहाँ पर एक file मिलेगी run cmd.txt आपको इस file को open करना है और आपको यहाँ पर यह जो text मिला है आपको इस text को यहाँ पर copy कर लेना है copy करने बाद run command के अंदर आपको इस text को paste कर देना है आप आपको नीचे scroll down करना है और आपको यहां पे दिख रहे add environmental variable आपको इसे क्लिक करना है आप इस page को click बंद कर सकते हैं इसका हमारा काम हो चुका है हम्मैं अपनी repository पर वापस आता हूँ इसके बाद आपको इस page पर आना है जो किया config.py अब यहाँ पर मैं नए page में हूँ और आपको यहाँ पर variables मिल जाएंगे जो आपको use करने हैं हमारे यहाँ पर यह variables है जो हमें use करने हैं तो सबसे पहले आती है हमारी API ID API ID आपको यहाँ पर key के अंदर डालना है API ID और यह आपकी टेलिग्राम की account की API ID और API hash होती है अगर आपको यह नहीं पताना कि आप अपने टेलिग्राम account की API ID और API hash किस तरह सर्च करें तो आप हमारी एक YouTube वीडियो देख सकते हैं मैंने बनाई हुई है जिसका नाम है यह देखो यह दि how to get your telegram API ID और API hash आप इसे सर्च कर सकते हैं और YouTube के उपर हमारे चैनल पर देख सकते हैं इसे देख कर आप अपनी API ID ले सकते हैं तो मैंने अपने जो इस account की API ID और API hash है वो और अल्रेडि निकाली हुई है तो मैं हाँ पर अपनी उसी API ID को यूज करूँगा और value के अंदर उसे put कर दूँगा इसके बाद हमारा जो दूसरा variable है वो है API hash वो भी आपको उसी वीडियो से पता लग जाएगा मैं हाँ पर अपने दूसरा variable एड़ कर लूँगा API hash एड़ करने के बाद हमारा जो तीसरा variable है वो है bot token जो की आपको bot father से मिलता है देखो अगर आपको telegram पर एक simple bot create करना भी नहीं आता तो आप हमारी एक YouTube वीडियो देख सकते हैं How to make a telegram bot इस वाली वीडियो को और आपको इसे देखके पता लग जाएगा कि आप bot token कैसे हासिल कर सकते है मैंने यहाँ पर अपना bot token पहले से निकाला हुआ है मैं उसी को यहाँ पर यूज कर लूँगा और value के अंदर put कर दूँगा फिर add environmental variable पर click करूँगा यहाँ पर आपको bot session name दूसरा चौथा variable है इसको यहाँ पर डालना है session name के अंदर आप कुछ भी डाल सकते है और मैं यहाँ पर डाल देता हूँ link search bot मैं हाँ यूज कर लेता हूँ ठीक है और याद रखना है inverted comma को copy मत कर लेना उसके अंदर बस आपको यहाँ पर alphabet का use करना है session name के अंदर इसके बाद आता है user string session जो कि आपका होता है pyrogram string session मैं pyrogram ही use करूँगा और मैं वही आपको suggest करूँगा क्योंकि pyrogram से क्या है कि आपका account ban नहीं होगा अगर आप telethon का session यूज करते हैं तो उसके अंदर आपके higher chances होता है कि आपके telegram account को ban कर दिया जाएगा तो मैंने जो अपना pyrogram session है वो already निकाला हुआ है जो हमारा string session आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं इसी को यहाँ पर use कर लूँगा और value के अंदर put कर दूँगा इसके बाद add environmental variable करूँगा अगेन अब मैं आपको बता देता हूँ क्या आप यह string session कैसे ढूंड सकते हैं तो इसको उपर आपको हमारी YouTube चैनल पर एक वीडियो मिल जाएगी मैं आपको दिखा देता हूँ यह वाली generate your telegram string session हमारी आज इस वीडियो को देखके आप अपना string session create कर सकते हैं इसके बाद आजाते हम अपने अगले variable है जो है channel id अब यह channel id कौन सी है मैं आपको पहले ही बता दूँ यह आपकी वो channel id है जिसके अंदर आपके आपको links को और अपनी post को store करना है कौन सी अगर आपने हमारी पिछली वीडियो को देखा होगा तो वो हमारी जो channel था जिसके अंदर मैंने post और links को store किया था वो था log channel जिसके अंदर आपके अपने bot को administrator नहीं बनाना है ध्यान रखना administrator log channel के अंदर नहीं बनाना है और यहाँ पे आपके links store होंगे मैंने अपने पिछली वीडियो में आपको last नहीं दिखाया था कि मैंने एक नई post यहाँ पे create करी थी इस नाम से और वो bot के अंदर सर्च नहीं हो रही थी वो अब सर्च हो रही है हाला कि मैंने अपने bot को भी बंद कर दिया तो वो मैं आपको वीडियो में बाद में आगे दिखा दूँगा अब क्या करना है मेरे को इस चैनल की ID मैं हापे plus messenger का use कर रहा हूँ तो मैं ID आसानी से copy कर सकता हूँ अगर आप simple telegram use कर रहे हैं तो आप YouTube के उपर हमारी एक वीडियो देख सकते हैं how to get your telegram channel ID और उसको देखके अपने चैनल ID पता कर लेना अगर आप बिल्कुल new भी है आपको कुछ भी नहीं आता तब इसके बाद आजाते हम अपने अगले वैरियेवल पर जो कि है बाट यूजर नेम यह जब आप telegram बाट फादर पर अपना बाट क्रियेट करते हैं मेरर जो बाट का यूजरनेम है मैं यहां से कपी कर लेता हूं याद रखना यूजरनेम के अदर आपको add the rate नहीं लगाना है आपको इसे अध्र को यहां पर दिएना है ठीक है हम यहां पर अगला वैरिवल करते हैं जो कि है बाट ओनर, यहाँ पे आपको अपने टेलेग्राम की यूजर आइड डालनी होगी, अगर आपको ये नहीं पता नहीं कि आप अपने टेलेग्राम की यूजर आइड कैसे पता करें, मैंने तो यहाँ पर अल्रेडी सब कुछ निकाला हुआ है वीडियो को शॉर्ट करने के लिए तॉप यूट्यूब पर हमारी एक वीडियो देख सकते हैं जिसका नाम है हाँ तो गेट यूर टेलेग्राम यूजर आईडी में आपको दिखा देता हूँ मैंने चैनल के उपर अप्लोड करी हुई है हमारे चैनल पर आपको टेलेग्राम से लिडिट सारी वीडियो मिल जाएंगे हमारे पास सारा कंटेंट हमने बनाया हुआ है अल्रेडी देखो how to make your telegram channel, how to make your telegram bot, how to get your telegram user ID आपको इस वीडियो को देखना है और अपनी user ID पता कर लेनी है अब यहाँ पर मैंने user ID फिल कर दी अब दूसरा variable हम अपने लास्ट एड कर लेते हैं जो कि यह database URL यहाँ पर आपको mongodb URL का use करना है और आपको यहाँ पर database URL डालना है अब यह mongodb URL क्या होता और इसको कैसे create करना है मैं आपको बता देता हूँ यह आपको एक वीडियो मिल जाएगी हमारे telegram channel पे how to create your mongodb URL यह देखो यह वाली वीडियो how to create account on mongodb and how to get your mongodb URL आप इस वीडियो के देखके अपना mongodb URL create कर सकते हैं बहुत ही आसानी से और उसी URL को आपको बस copy करना है और यहाँ पर डाल देना है value के अंदर add environmental variable पर click करेंगे इसके बाद हम जाते हैं वापस और यहाँ पर हमारा है दूसरा updates channel यह updates channel वो होगा जिसके अंदर आप चाहते हैं अपने channel को subscribe करना bot को कि आपके इस channel को join करें बिना कोई भी यूजर आपके bot को use नहीं कर पाएगा ठीक है तो अभी अपडेट channel में क्या है अपडेट channel में आपको क्या है अपने bot को as an administrator add करना पड़ेगा और आपका जो channel है वो public भी होना चाहिए तो मैं हाप अपने channel ग्रेमेटर्स बॉट की आईडी को यूज करूँगा यह मेरा चैनल है टेलिग्राम चैनल ग्रेमेटर्स बॉट आप इसे जॉइन कर सकते हैं ले टेस्ट और रेगुलर अपडेट्स के लिए हमारे और आपको यहाँ पर minus 100 starting में डालना है किसी भी channel और group id से पहले और उसकी id को put करना है और environmental variable पर हम click करेंगे अब हमारा आ जाता है last variable जिसकी जर्द नहीं पड़ेगी वे optional है optional नहीं है आपको इसे डालना ही नहीं है आपको इसे बस script के अंदर यहीं पर edit कर सकते हैं हमारे आपर variables हमने सारे fill कर दिये हैं इसे मैं cut कर देता हूँ अब एक चीज़ का याद रखना है यहाँ पर भी port आपका 80 होना चाहिए और आपका जो port है यहाँ पर starting में यहाँ पर variables के अंदर यहाँ पर 80-80 होना चाहिए अलग-अलग ना हो अगर अलग-अलग होगा तो आपको बहुत healthy नहीं आएगा अब हम यहाँ पर scroll down करते हैं इसके बाद आप यहाँ पर plan choose करते हैं यहाँ पर यहाँ पर अपर प्रियेट सर्विस के ओपर क्लिक करना है और आपका बॉट है वहाँ पर क्रियेट होना स्टार्ट हो जाएगा तो हमारा बॉट जो है deployment यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है अब आपको यहाँ पर पास से दस मिनट वेट करना है डिप्लॉइ होने का आपको दिखा देता हूं अपने टेलिग्राम चैनल के अंतर मैं अपने इस बॉट को एड्मीनिस्टेटर एड किया हुआ है यह मेरा टेलिग्राम चैनल है मैं किया है और आप यहाँ पर नीचे स्कुल्डाउन करेंगे तो आप इस में देखेंगे ग्रेमेस टेस्ट हुआ है अब हम यहां पर एक बार आ जाते हैं और मैं आपको दिखा देता हूं कि आपको पता कैसे चलेगा कि आपका जो बॉट हो चुका है आपको स्ट्रोल डाउन करना है यहां पर आपकी बिल्ड लॉग से है जब आपको यहां बिल्ड लॉग के अंदर नीचे लिखा है इसके बाद इसकी deployment स्टार्ट होगी हाँ पर मैं एक बार इस page को refresh करूँगा तो अभी तक हमारी इसकी deployment स्टार्ट नहीं हुए थोड़े देर के अंदर इसकी deployment स्टार्ट हो जाएगी runtime logs के अंदर आपको इस bot के logs मिल जाएंगे अगर यहाँ पर कोई बाद में कोई भी error होगा तो वह आपको यहाँ पर नजर आ जाएगा अगर आपको कोई भी error आता है बाद को deploy करने में तो आप हमारे support group ग्रेमेटर बाट पर हमें contact कर सकते हैं इसका link आपको वीडियो के description में मिल जाएगा वैसे तो इतनी simple और इतनी आसान वीडियो बनाने के बाद आपको कोई भी error नहीं आना चाहिए अगर आप पूरी वीडियो को ठीक से देखते हैं तो जब तक हमारे support डिपलाग हो रहा है मैं आपको रैपो के अंदर कुछ दिखा देता हूँ कि आपको read me के अंदर एक चीज का ध्यान रखना है कि जो आपको post store करनी है वो आपको इस format के अंदर store करनी है जो format आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है इसी format के अंदर आपको store करनी है तो जो आपके links होंगे वो ठीक से work करेंगा और आप भी अपने चीजों को organized way में रख पाएंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे log channel के अंदर मैंने अपनी सारी post को उसी format के अंदर store किया यह मेरा title है उसके बाद यह मेरा about section है दो lines के बीच में और last में मेरा post का मैंने कुछ भी यहाँ पर डाला हुआ है test video में आप यहाँ पर जो test video लिखा हुआ है यहाँ पर आ लिख सकते है episode number आप डाल सकते हैं क्या पता जैसे आगर यहाँ पर कोई series है माल लो तो आप यहाँ पर वह डाल सकते हैं episode number और फुसके बाद यहाँ पर लिंक्स डाल सकते हैं आप एक link भी डाल सकते हैं एक पोस्ट केंदर multiple Links भी डाल सकते हैं इस तरह से कुछ निज प्र त दिखाऊंगा हमारी deployment successful हो चुकी है और यहाँ पर healthy लिखा आ रहा है ठीक है अब मैं आपने bot को यहाँ पर start करके दिखाता हूं आपको तो अब जो हमारा bot नहीं पर work करना start हो चुका है अब मैंने जो post बनाई थी यह वाली last में जो अपनी पिछली वीडियो के अंदर मैंने post बनाई थी end time पे यह तब search नहीं कर रहा था बहुत लेकिन अब मैंने इसे दुबारे deploy मतलब time हो चुका है उस post को डाले हुए तो वह यहाँ पर search करके मेरे को दे रहा है और आप यहाँ पर time देशके है यह वही date है जिस दिन मैंने उस video को shoot किया था और इस video को shoot कर रहा हूं ठीक है दौन और सेम डेट को deploy हुए है बस उसमें थोड़ा सा time का difference है हमारी आज की इस video को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे चैनल को like, share और subscribe जरूर करें मैंने already कि आपको log चैनल को किस तरह से use करना है और किस तरह से post को create करना है वो मैंने अपने प वीडियो को skip करेंगे ना तो फिर हम आपकी help नहीं कर सकते हैं और support group पर भी आपकी कोई help नहीं कर सकता एक और चीज मैंने इस video के अंदर सर्फ आभी यह तक आपको दिखाया कि mdisk का कैसे करना है अगर आप मालों किसी url shortner website के links को search करना चाहते हैं उसके लिए use करना चाहत सकते हैं how to earn money with url shortner website आप इस video को देखके समझ सकते हैं कि url shortner website क्या होती है और मैंने यहां पर बनाया हुआ है pro url shortner bot आप उसकी वीडियो देख सकते हैं कि आप उस बॉट को किस तरह से इस्तमाल कर सकते हैं और वो जो bottom मैंने हापे already deploy करके रखा है जो कि मैंने click supply के लिए बनाया है मैं इस बॉट के यहां पर start करूँगा अब यहां पर मैं इसके अंदर अपनी API ID set कर लेता हूं API set करने के लिए मैं हापे जाऊंगा अपने click supply पर कि यह मेरी API यह मैं इसको यहां पर copy कर लूँगा मेरी click supply की API है और इसको मैं हापे set करूँगा set API से तिक यहां पर set हो चुकी अब मैं क्या करूंगा मेरे log channel के जितने भी link है मैं इनको यहां पर convert कर लूँगा अपने short end links के अंदर अपने इस bot को send करूँगा और यह सारे links को convert कर देगा अब मैं इस आरे links को convert कर देगा अब मैं क्या करूँगा जो मेरे लॉग चिनल है इसके इंदर और जो सुआ जो डिलीट कर दूंगा कि अगया है अब यहcido मेरे हैति क्लिक्ट स्वाए वाले जो लिंक दो यहां पर कर आ और इन्हें log channel के अंदर डाल दूँगा याद रखना log channel के अंदर अपने administrator नहीं बनाना है bot को और अब मैं यहाँ पर सर्च करने की कोशिश करता हूँ अपने bot से तो ऐसा हो सकता है कि अभी साथ के साथ link ना आ है लेकिन यहाँ पर links हमारे साथ के साथ आ चुके हैं देखो यहाँ पर link short होके आ चुके हैं clicksfly के shortner के साथ तो यह जो हमारा bot वो mdisk पे भी work करता है और links पे भी work करता है चाहे आप किसी भी URL shortner website को use करें तो यह जो bot है ना वो काफी सारे telegram channel owners के लिए काफी ज़ादा useful है और मैं काफी सही बता हूँ तो मेरे को भी काफी अच्छा लगा यह bot जिसे team telleroyd और royal krishna ने develop किया है उनका बहुत बहुत शुक्रिया इस bot को deploy करने के लिए हमारी आज की इस वीडियो को मैं हाई पर खतम करता हूँ और मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि अगर आप कोई click supply शॉटनर मतलब कोई URL शॉटनर वेबसाइट यूज करना चाहते है तो आप click supply का ही यूज करे और वो भी मेरे रैफर के थुरू क्योंकि आपकी अगर कोई earning होगी तो इससे थोड़ी बहुत earning मुझे भी हो जाएगी और मेरी जो earning होगी उसमें से मतलब आपके earning में से मुझे नहीं दिया जाएगा वो click supply मेर को अलग से देता है तो इसमें आपका और मेरा दौनों का फायदा होगा